हेलो दोस्तों, आ जाएँ आज आप मेरे साथ एक प्लांट लगाना सीख लें जो कि बहुत आसान तरीके से मैं लगाने वाली हूँ। और इस समय आप मेरे balcony garden में हैं। छोटा सा मेरा गार्डन है जो मैंने अपने हाथों से बड़े प्यार से क्रिएट करा है। और आप इसमें देख रहे हैं एक नन्ही सी चिड़िया भी आई हुई है, बहुत प्यारी लग रही है। चलिए मेरे साथ Kitchen में चलें और यहीं से हम शुरुआत कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है आज का थोड़ा सा वेस्ट, चार पांच अंडों के छिलके हैं उबले हुए और ये चाय की पत्ती है। मैंने सुबह कोई सारी सेपरेट करके प्लेट में सूखने रख दी थी और इनको मैं आज यूटिलाइज़ कर लूँगी। तो चलें फिर इनको हम लेके चलते हैं बाहर की तरफ और एक पौधा उगा लेते हैं बहुत झटपट से। ये देखें, कई तरीके के plants मैंने अपने गार्डन में लगाए हुए हैं और आए दिन मैं लगाती रहती हूँ। कोशिश मेरी ये रहती है कि कितना भी व्यस्त हूँ, हफ्ते में एटलीस्ट एक प्लांट तो लगा ही लें। तो ये अभी इस समय आप आए हैं, एक मैं प्लांट उगा रही हूँ, सिंगोनियम इसका नाम है, एरोहेड भी बोलते हैं। ये आप कंटेनर देख लें, ये कोई डिटर्जेंट, इसमें फ्लोर क्लीनर आया था। अच्छा बड़ा सा ये कंटेनर है। अपर पोर्शन मैंने कट कर दिया, उसमें कोई और प्लांट उगाऊंगी। आपको मैं पास से ये देखें लीव्स हटा के दिखा रही हूँ, इसमें आप देख पा रहे होंगे आलू प्याज के छिलके हैं और, और भी हटाती हूँ। ये देखें, ये मैंने बड़े अच्छे तरीके से सेट कर रखे हैं प्लांट की स्टेम्स के चारों तरफ। आप दूर से भी देख लें। अच्छा, अब आप दूर से व्यू देखें, ये देखें ऊपर आपको सब्ज़ी दिख रही होगी और ये नीचे मट्टी है। सबसे नीचे मैंने क्या करा, यहाँ पे मैंने मट्टी की एक लेयर डाली, फिर मैंने सब्जियों के सारा Kitchen का वेस्ट यहाँ तक डाला, फिर मट्टी से कवर किया। और ये जो अभी आप ऊपर वेजिटेबल्स की जो ये छिलके से देख रहे हैं, ये चार दिन का ये कचरा है। तो टोटल इसमें आठ दस दिन का ये कचरा अकोमोडेट हो गया। और नीचे मैंने जब मट्टी डाली थी फ्रेंड्स बेस पे इस plastic कंटेनर पे, तो तभी मैंने चार डालियाँ सिंगोनियम के प्लांट की कट करके मदर प्लांट से यहाँ रख दी थी और आसपास मिट्टी डाल के मैंने स्टेम्स को बड़ा अच्छे से एडजस्ट कर दिया था। अभी आप देखें ये जो अंडा के छिलके हैं, ये भी मैं स्टेम्स के अराउंड डाल रही हूँ। इस तरीके से मैंने क्या करा, चार स्टेम्स के आसपास सारा का सारा डेली बेसिस पे अपना रसोई का वेस्ट था उसको एडजस्ट करती गई, सो that ये स्टेम्स का जो एरिया, खाली एरिया था उनके आसपास का वो वो फिल भी हो गया और ये अच्छे से इस प्लांटर में सेट भी हो गई और आसपास थोड़ी थोड़ी मैंने मिट्टी डाल दी। अभी देखिए अंडा के छिलके मैंने डाल दिए हैं और फिर मैं अभी जो सूखी हुई पत्ती है इसको भी मैं ऐसे ही डाल रही हूँ। ये भी हमारे plants के लिए एन पी के fertiizer का काम करती है। और अंडा के छिलकों में तो बहुत कुछ होता है, कैल्शियम, फास्फोरस होता है, मैग्नीशियम, मैंगनीज, सब चीज़ें होती हैं जो हमारे लिए बेकार होती हैं लेकिन plants की हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है फ्रेंड्स कि हमारे घरों में हम जब कचरा प्रोड्यूस करते हैं तो हम उससे plants उगा लें, फ्री में हमारे plants भी हो जाते हैं। और छोटे-छोटे वेस्ट plastic को हम यूज़ कर लें तो कहीं भी सरका के हम इनको रख सकते हैं, ज़्यादा जगह भी नहीं घेरते हैं।
अच्छा, अब हम करेंगे हमारा लास्ट स्टेप। तो देखिए इसमें आठ दस दिन का जो रसोई का वेस्ट हुआ, plants की डालियाँ हुई, अभी हमने इनको सेट कैसे करना है। मैंने एक थाली भर के मिट्टी ली है, ये गार्डन सॉइल है, इसमें थोड़ा गोबर भी मिला हुआ है और इसको अब हम अच्छे से कवर कर देंगे जो भी हमने रसोई का वेस्ट डाला है, ताकि स्मेल भी ना आए और पूरा कवर हो जाए। और मट्टी के बीच में ये अंदर ही अंदर ऑटोमेटिकली सारा जो ये कचरा है ये गल भी जाएगा और plants को खुराक भी मिल जाएगी, बदबू चींटियाँ वगैरह कुछ भी नहीं आती हैं। और हमने इसको रखना है अपने balcony के कॉर्नर में, ताकि अगर बारिशें आ जाएं तो इसके ऊपर पानी भी ना पड़े। नहीं तो क्या होता है, पानी पड़ने से सारा कचरा सड़ जाएगा और हमारा प्लांट ग्रो नहीं होगा। तो हम इसको थोड़ा सा किनारे पे रखेंगे और इसको पे पानी नहीं पड़ने देंगे। मट्टी को हम थोड़ा सा गीला रखेंगे। ये देखें मैं कैसे इसको ठूस रही हूँ। इस तरीके से आप अपने घर में प्लांट उगाएं। ये पहली बार नहीं है, मैं काफ़ी दफ़ा से, काफ़ी सालों से मैं ऐसे ही plants उगाती हूँ। और क्योंकि मैं बहुत सारे मेट्रो सिटीज़ में रही हूँ तो मोस्टली मेट्रो सिटीज़ में आप तो जानते हैं फ्लैट सिस्टम होता है और छोटी छोटी बालकनीज़ बिल्डर्स बनाते हैं। तो लेकिन मन करता है gardening करने का, तो वहीं फिर मैंने कंटेनर gardening, waste bottles में gardening करना सीख लिया और रसोई का वेस्ट मैंने इस तरीके से plants में इस्तेमाल करना सीखा। क्योंकि कई कई जगह ऐसी होती थी कि जहाँ पे कचरा कलेक्ट करने वाला जो बंदा था वो रेगुलरली नहीं आता था, तो फिर बड़ी मुसीबतें सी होती थी कि कचरा को कैसे डिस्पोज़ करो, खुद ही जाना पड़ता था वो कचरा की वैन तक फेंकने के लिए। तो then I decided कि मैं plants में ही इसको इस्तेमाल कर लूँ और वो एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज़ हो गई कि मैंने अपना Kitchen का वेस्ट को मैनेज करना खुद ही सीख लिया। तो इस तरीके से लाइफ हमें कई चीज़ें सिखा देती हैं, कई कई मुश्किलें हमारे लिए वरदान साबित हो जाती हैं। और ये देखें, ये हम हमने पूरी मिट्टी डाल दी और हमारी स्टेम्स इसमें बड़े अच्छे से आराम से उग जाएंगी। ड्रेनेज होल मैंने अभी नहीं बनाया है, ये जब प्लांट पूरा अच्छे से सेट हो जाएगा और ये Kitchen का वेस्ट डिकम्पोज हो जाएगा तो उसके बाद फिर मैं ड्रेनेज होल्स बना दूँगी। मीनवाइल मैं काफ़ी ख्याल रखूँगी कि इसमें बहुत ही लिमिटेड पानी डालना है, मिट्टी चेक करके। अभी देखिए मैंने आधा ग्लास इसमें थोड़ा सा पानी इसलिए डालूँगी क्योंकि ये आज बहुत तेज़ धूप है और ज़रा सा पानी की रिक्वायरमेंट प्लांट को रहेगी, बाकी न्यूट्रिशन ये अपने आप ले लेगा। सिमिलर मेथड से मैंने कुछ टाइम पहले ये एक और प्लांट लगाया था, इसका वीडियो भी मैंने शेयर करा था, वो लिंक भी मैं लगा दूँगी। आप ज़रूर फ्रेंड्स अपने Kitchen waste को recycle करके पौधे उगा लें और फ्री में उगा लें और कहीं भी रख दें आप छोटे छोटे कंटेनर्स को घर के किसी भी कॉर्नर में। हरियाली भी देते हैं और पॉजिटिविटी भी फैलती है और हमारे घर की हवा भी शुद्ध होती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हम हमारा कचरा हमारे घर पे ही रहता है और हमारे पौधों के काम आ जाता है। होप करती हूँ ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। Thank you so much for watching.